हाई फ्रेंड माइनियम इस अमित मेटा और मेल्कम टू वेल चनकीया दोस्तो अगर आप पोस्ट ओफिस की सेविंग की स्कीमों में इन्वेस्ट करना चाहते है तो आज के वीडियो में हम उसके इंट्रेस रेट जान लेते हैं दोस्तों अगर आप post में saving bank account open करते हैं तो आपका interest rate रहेगा 4% वो भी annually रहेगा यानि कि आपको annually उसके उपर 4% interest मिलेगा अगर आप post में fixed deposit करवाना चाहते हैं तो एक साल, दो साल या तीन साल की अगर आप fixed deposit करवाते हैं तो उनका interest rate रहेगा 5.5% वो quarterly रहेगा मगर यदि आप 5 साल की fixed deposit करवाते हैं तो आपको 6.7% का quarterly compounded interest rate मिलेगा अगर आप 5 साल की post में recurring deposit खुलवाना चाहते हैं तो उसका interest rate 5.8% रहता है senior citizen के interest rate के बारे में जाने दोस्तों तो ये normally दूसरे interest rate से 0.5% ज्यादे रहता है तो post में अभी senior citizen का interest rate 7.4% चल रहा है और ये quarterly होता है इसके अलावा post में एक MIA scheme होती है जिसको हम monthly income scheme कहते हैं जिसका interest rate 6.6% है इसके अलावा national saving certificate की scheme होती है इसका interest rate currently 6.8% चल रहा है इसके अलावा public provident fund जो की post या bank कहीं भी आप जाए उसका interest rate 7.1% अभी चल रहा है इसके अलावा सुकनिया समरुदी scheme भी bank या post में आपका कहीं भी account हो उसका interest rate भी same ही होता है और वो है 7.6% annually पीपीएप का भी annually रहेगा इसके अलावा post में किसान विकास पत्र होता है यानि कि आपके पैसे double कितने time में होते है तो ये अभी 124 मन्त में double हो रहा है और इसका interest rate 6.9% annually compounded है तो दोस्तों ये होगे post के interest rate अगर आप post में चाहते है तो ये interest rate आपको कुछ help कर देंगे दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और subscribe कीजिए बाई